नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। दोस्तों, हम लोगों ने आधुनिक भारतीय इतिहास के 500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक श्रृंखला प्रारंभ की थी, जिस कड़ी में हम लोगों ने अभी तक जो है 14 भागों में 350 प्रश्नों को पूरा करा दिया है। और आज के भाग 15 में हम सविनय अवज्ञा आंदोलन और गांधी इरविन समझौता के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये वीडियो आपके आने वाला एग्जाम, चाहे वो यूपीपीसीएस हो, बीपीएससी हो, आरओ एआरओ, एसएससी, उत्तर प्रदेश पुलिस, रेलवे, लेखपाल, वीडियो पटवारी, कोई भी वनडे एग्जाम हो, सभी के लिए जो है समान रूप से उपयोगी महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक, शेयर और प्रमोट भी कर दीजिएगा। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रश्न संख्या तीन सौ इक्यावन पे आते हैं। किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? बंबई सत्र, लाहौर सत्र, लखनऊ सत्र अथवा त्रिपुरी सत्र। तो आप देखेंगे वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस कार्यकारिणी को सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का अधिकार दिया गया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, लाहौर सत्र। प्रश्न संख्या तीन सौ बावन, दांडी यात्रा के साथ निम्नलिखित में से क्या प्रारंभ हुआ? होम रूल आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन अथवा भारत छोड़ो आंदोलन। तो आप जानते हैं महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को अपना प्रसिद्ध दांडी मार्च शुरू किया था और उन्होंने साबरमती आश्रम से चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया। 24 दिनों की लंबी यात्रा के बाद उन्होंने 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से जो है नमक कानून को भंग किया और इस प्रकार नमक कानून तोड़कर उन्होंने औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, सविनय अवज्ञा आंदोलन। प्रश्न संख्या तीन सौ तिरपन पर आते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में गांधी जी ने दांडी मार्च प्रारंभ किया था इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को, 26 जनवरी 1930 को, 12 मार्च को 1930 को अथवा 6 अप्रैल 1930 को। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, 12 मार्च 1930। प्रश्न संख्या तीन सौ चौवन, महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा किस आश्रम से प्रारंभ की थी? साबरमती, पवनार, सेवाग्राम या रामनंदिया। तो सभी जानते हैं महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा जो है साबरमती आश्रम से प्रारंभ की थी। ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या तीन सौ पचपन, निम्नलिखित प्रांतों में से किस प्रांत के सत्याग्रहियों की संख्या महात्मा गांधी के दांडी कूच में सर्वाधिक थी? बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र अथवा बंगाल। तो आप देखेंगे जो सत्याग्रहियों की संख्या थी वो सर्वाधिक गुजरात से थी, जहां से लगभग बत्तीस लोगों ने इस दांडी कूच में सहयोग किया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, गुजरात। जबकि महाराष्ट्र से तेरह, उत्तर प्रदेश से आठ, कच्छ से छः, केरल से चार, पंजाब से तीन आदि लोगों ने इस कूच में भाग लिया था।
प्रश्न संख्या तीन सौ छप्पन, निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया? सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर, कमला देवी चट्टोपाध्याय, उपयुक्त में से सभी। तो आप जानते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन में महिलाओं की जो है व्यापक भागीदारी थी और उपयुक्त सभी महिलाओं ने इस नमक सत्याग्रह में भाग लिया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। प्रश्न संख्या तीन सौ सत्तावन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी जाती है? असहयोग आंदोलन, नमक सत्याग्रह, बारदोली कूच या भारत छोड़ो आंदोलन। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, नमक सत्याग्रह। प्रश्न संख्या तीन सौ अट्ठावन पे आते हैं। सबसे पहले कौन सी घटना घटी थी? दांडी मार्च, भारत छोड़ो आंदोलन, साइमन कमीशन का आगमन अथवा गांधी इरविन समझौता। तो आप देखेंगे इसमें सबसे पहले जो घटना घटी थी वो होता साइमन कमीशन का आगमन। Option C the right answer. Simon commission तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को आया था और उसके बाद आप देखेंगे दांडी मार्च बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को हुआ था, फिर गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को और लास्ट में भारत छोड़ो आंदोलन नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस। तो सही जवाब होगा ऑप्शन सी, साइमन कमीशन का आगमन। प्रश्न संख्या तीन सौ उनसठ पे आते हैं। भारतीय इतिहास में छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस की तिथि जानी जाती है महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च हेतु, प्रथम गोलमेज सम्मेलन हेतु, गांधी इरविन समझौता हेतु अथवा जलियांवाला बाग हत्याकांड हेतु। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च हेतु। और छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को ही महात्मा गांधी ने दांडी में एक मुट्ठी नमक हाथ में लेकर सिविल नाफरमानी आंदोलन या सविनय अवज्ञा आंदोलन का श्री गणेश किया था। प्रश्न संख्या तीन सौ साठ पे आते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही हैं? पहला, महात्मा गांधी को नमक कानून तोड़ने के विरोध में सजा नहीं दी गई थी। और दूसरा, मदन मोहन मालवीय, देवदास गांधी और के एम मुंशी को नमक कानून तोड़ने पर सजा दी गई थी। तो आप देखेंगे इसमें से कौन सा सही है, तो दूसरा सही है, मदन मोहन मालवीय, देवदास गांधी और के एम मुंशी को नमक कानून तोड़ने पर सजा दी गई थी। और पहला, महात्मा गांधी को नमक कानून तोड़ने के विरोध में सजा नहीं दी गई थी, ये गलत है, उनको भी सजा दी गई थी और उनको नमक कानून तोड़ने के विरोध में ब्रिटिश सरकार ने गिरफ्तार करके यरवदा जेल में भेज दिया था। तो इस प्रकार जो है आप देखेंगे सही आंसर हुआ केवल दो, option B is the right answer. प्रश्न संख्या तीन सौ इकसठ, शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ, यह कथन किससे संबद्ध है? असहयोग आंदोलन से, गांधी की दांडी यात्रा से, वैयक्तिक सत्याग्रह से अथवा भारत छोड़ो आंदोलन से। तो हम देखते हैं कि 5 अप्रैल 1930 को महात्मा गांधी अपने नमक सत्याग्रह के तहत दांडी ग्राम पहुंचे थे। उन्होंने दांडी आए सभी देसी एवं विदेशी पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूं। तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी, गांधी की दांडी यात्रा से।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन सौ बासठ, महात्मा गांधी धरसना नमक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे के समय कहाँ पर थे? यरवदा जेल में, साबरमती जेल में, आगा खां पैलेस पूना में अथवा अहमदनगर फोर्ट जेल में। तो आप देखेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान धरसना नमक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे से पूर्व जो है महात्मा गांधी को 5 मई 1930 को गिरफ्तार करके यरवदा जेल में भेज दिया गया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए यरवदा जेल। प्रश्न संख्या तीन सौ तिरसठ, आचार्य विनोबा भावे किस आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे? बारदोली आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह, सविनय अवज्ञा आंदोलन अथवा असहयोग आंदोलन। तो वर्ष 1930 में विनोबा भावे जो है पहली बार सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने के लिए जो है गिरफ्तार किए गए थे। सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, सविनय अवज्ञा आंदोलन। प्रश्न संख्या तीन सौ चौंसठ पे आते हैं। गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था वह कौन था? Richard Greg, Webb Miller, Kirby Page अथवा लुई फिशर। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, वेब मिलर, जो एक अमेरिकी पत्रकार था। प्रश्न संख्या तीन सौ पैंसठ, लाल कुर्ती दल संगठित किया गया था स्वतंत्र पख्तूनिस्तान बनाने के लिए, पाकिस्तान का सृजन निश्चित करने के लिए, अंग्रेजों को निकालने के लिए अथवा स्वतंत्रता के पश्चात भारत को एक साम्यवादी देश बनाने के लिए। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, अंग्रेजों को निकालने के लिए। और आप जानते हैं उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयंसेवक संगठन स्थापित किया गया था, जिन्हें लाल कुर्ती के नाम से जाना जाता था। प्रश्न संख्या तीन सौ छियासठ पे आते हैं। लाल कुर्ती आंदोलन के नेता थे मौलाना आजाद, खान अब्दुल गफ्फार खान, मोहम्मद अली जिन्ना अथवा इकबाल। तो अभी हमने पढ़ा था लाल कुर्ती आंदोलन के जो नेता थे वो थे Khan Abdul Ghaffar Khan. Option B is the right answer. प्रश्न संख्या तीन सौ सड़सठ पे आते हैं। उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया था? खान अब्दुल गफ्फार खान ने, अली बंधु ने, अंसारी बंधु ने अथवा मौलाना अबुल कलाम आजाद ने। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए अबुल अब्दुल गफ्फार खान। प्रश्न संख्या तीन सौ अड़सठ, गढ़वाल रेजिमेंट के सैनिकों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। खिलाफत आंदोलन में, असहयोग आंदोलन में, सविनय अवज्ञा आंदोलन में अथवा भारत छोड़ो आंदोलन में। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, सविनय अवज्ञा आंदोलन में। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान पेशावर में गढ़वाल रेजिमेंट के सिपाहियों ने वीर चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या तीन सौ उनहत्तर, सन 1930 में अंग्रेज सरकार के विरुद्ध प्रसिद्ध पेशावर कांड का नायक कौन था? General BC Joshi, major Dhan Singh Thapa, Veer Chandra Singh Garhwali अथवा प्रेम सिंह नेगी। तो हमने अभी पढ़ा था कि जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान पेशावर में गढ़वाल रेजिमेंट के सिपाहियों ने वीर चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। सही जवाब होगा ऑप्शन सी, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली।
प्रश्न संख्या तीन सौ सत्तर पे आते हैं। जिया तरंग आंदोलन कहाँ पर प्रारंभ हुआ था? नागालैंड में, त्रिपुरा में, मणिपुर में अथवा मिजोरम में। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मणिपुर की जनजातियों ने भी सक्रिय भागीदारी दिखाई थी और यहाँ पर आंदोलन का नेतृत्व जो है नगा जनजाति कर रही थी और इस आंदोलन को जो है जिया तरंग आंदोलन कहा जाता है। तो ऑप्शन जो है सी होगा मणिपुर। प्रश्न संख्या तीन सौ इकहत्तर पे आते हैं। गांधी इरविन समझौता हुआ था 1930 में, 1931 में, 1932 में अथवा 1933 में। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी 1931 में। गांधी इरविन समझौता 1931 में हुआ था। प्रश्न संख्या तीन सौ बहत्तर पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसका स्थगन गांधी इरविन समझौते में किया जाना प्रस्तावित था? असहयोग आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, गोलमेज सम्मेलन अथवा सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी सविनय अवज्ञा आंदोलन। प्रश्न संख्या तीन सौ तिहत्तर पे आते हैं। गांधी इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? मोतीलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय, तेज बहादुर सप्रू अथवा चिंतामणि। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी तेज बहादुर सप्रू। प्रश्न संख्या तीन सौ चौहत्तर पे आते हैं। निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसने इरविन तथा गांधी को दो महात्मा कहा था? मीराबेन, सरोजिनी नायडू, मदन मोहन मालवीय अथवा जवाहरलाल नेहरू। तो आप जानते हैं सरोजिनी नायडू ने जो है गांधी और इरविन को दो महात्मा की संज्ञा दी थी। ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा। आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभ को सांत्वना पुरस्कार कहा था? A C Bose, Ellen Campbell Johnson, B G Horniman अथवा सरोजिनी नायडू। तो सही जवाब होगा इसका option B Ellen Campbell Johnson. तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे आज के महत्वपूर्ण पच्चीस प्रश्न पूरे हुए। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारा हौसला बढ़ाने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।